तो आज हम लोग बात करने वाले हैं National scholarship portal के बारे में। आ, ये scholarship जो होती है ऑल ओवर इंडिया होती है और इसका मेन फोकस जो होता है वो माइनॉरिटी के लिए होता है। जी हाँ, जो ख़ास कर ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता, वो लोग पूरा पूरा फॉर्म भर देते हैं तो आखिरी में पता चलता है कि वो माइनॉरिटी में नहीं है तो फॉर्म नहीं भरता है। तो ये बात मैं पहले बता दे रहा हूँ, ये फॉर्म जो होता है माइनॉरिटीज़ के लिए होता है, ठीक है। क्योंकि देखिए इसमें लिखा हुआ है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर। लोग खाली ये पढ़ लेते हैं National scholarship portal तो ये फॉर्म पूरा भर देते हैं, ऐसा नहीं है, ये माइनॉरिटी के लिए फॉर्म है, ठीक है। और इस साल फॉर्म में बहुत से अमेंडमेंट्स मतलब चेंजेस हुए हैं जो मैं बताऊंगा अभी। और यूपी का तो खैर अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, रजिस्ट्रेशन ही खाली हो रहा है, फॉर्म भरा नहीं जा रहा है, ये पहले आ गया इस बार, ठीक। तो मैं पूरा फॉर्म शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा भर के दिखाऊंगा, क्या क्या चेंजेस हुए हैं और क्या क्या इसमें लगेगा वो सब बताऊंगा, ठीक है। शुरू से लेकर आखिरी तक जुड़े रहना, समझ में आ जाए तो लाइक कर देना और अपडेट्स चाहते हो नए नए तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पहले मैंने रजिस्ट्रेशन किया और एक चीज़ बता दूं, जो बच्चे क्लास फर्स्ट से टेंथ के बीच में, क्योंकि ये scholarship जो होती है वो बचपन से होती है, पता होगा आप लोग को, क्लास फर्स्ट से लेकर टेंथ तक की जो होती है scholarship, तो जैसा मैं बता रहा था कि क्लास फर्स्ट से लेकर टेंथ तक के जो बच्चे हैं आ, उनका अगर बैंक अकाउंट नहीं है, ज़्यादातर बच्चों का नहीं होता है, उस केस में उनके पेरेंट्स का अकाउंट लग जाएगा। ये देखिए, parents account can be provided for maximum for two children, मतलब दो बच्चे अगर हैं उनके तो दो बच्चों के लिए वो अपना अकाउंट नंबर दे सकते हैं। प्री मैट्रिक, ये देखिए लिखा है यहाँ पर प्री मैट्रिक, प्री मैट्रिक मतलब मैट्रिक हाई स्कूल से पहले, और ये scholarship जो होती है वो क्लास फर्स्ट से होती है, फर्स्ट से लेकर के पीएचडी तक की, मास्टर्स तक की होती है, ठीक। तो ठीक, ये बता दिया मैंने पहले जो मेन चीज़ थी, बाकी कुछ ख़ास नहीं है इसमें। और ये आपने शुरू कर दिया। इसमें डॉक्यूमेंट क्या क्या लगते हैं वो भी चलते चलते बताता जाऊंगा आपको। ये देखिए आपका रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म खुल गया, तो यहाँ से चलिए हम रजिस्ट्रेशन शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश और प्री मैट्रिक का है ये। प्री मैट्रिक जो है फर्स्ट से लेकर टेंथ तक की, पोस्ट मैट्रिक इलेवेंथ से लेकर के मास्टर्स तक की, ठीक है। ये चीज़ फॉर्म भरने में ध्यान रखना, एकदम गलती ना हो जाए, ठीक है। तो मैं प्री मैट्रिक ही ले रहा हूँ, ठीक है। और नेम कुछ भी डाल दे रहा हूँ, अपना अपना ही नाम डाल दे रहा हूँ। स्कीम टाइप ये है मेरा scholarship scheme, ठीक। डेट ऑफ बर्थ एक चीज़ याद रखना, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान रखने वाली हैं। बच्चे का जो आधार कार्ड जो है, आधार कार्ड और बैंक की पासबुक और उसके मार्कशीट वगैरह मैच कर लेना, ठीक है? क्योंकि अगर मार्कशीट्स में नाम अलग हुआ और बच्चे के आधार कार्ड में नाम अलग हुआ तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है? तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखना फॉर्म भरते वक्त, या ना हो तो उसका आधार कार्ड ठीक करा लेना। ये आपने रजिस्ट्रेशन किया, ये ज़रूरी है करना नंबर, और ये ईमेल आईडी को मैंडेटरी नहीं है। बैंक आईएफएससी कोड ये ठीक है, ये आपने डाल दिया। और डिटेल्स जो है आधार, आधार नंबर, ये दो ऑप्शन यहाँ पर आ गए। अगर बच्चे का आधार कार्ड नहीं है तो बैंक अकाउंट से आप कर देना। जैसे कि बता दूं, ये यहाँ पर एक चीज़ बता दूं आपको, अगर आप पास आधार कार्ड है, बच्चे का डॉक्यूमेंट्स है, मार्कशीट वगैरह है, आधार कार्ड से अगर डिटेल्स मैच नहीं कर रही हैं तो उस कंडीशन में प्लीज़ आधार कार्ड मत लगाना, बैंक अकाउंट लगा देना, ठीक है। या आधार कार्ड को मार्कशीट के अकॉर्डिंग कर लेना, क्योंकि अगर मिसमैच कर गया ज़रा सा डेटा, क्योंकि आजकल हर चीज़ ऑनलाइन हो गई है, डेटा ज़रा सा मिसमैच हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अब अगर आप एक नॉर्मल, अगर आप चाहते हो कमाई सीधे करना चाह रहे हो तो फॉर्म भर दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपने ठेका लेके रखा नहीं किसी की स्कॉलरशिप आने का। पर अगर सामने वाला आया है कोई तो उसको आप सही राय दे सकते हो कि पहले अपना ठीक करा लो आधार वगैरह, सब चीज़ें सेम रहेंगी तो उसमें आधार आ, स्कॉलरशिप आने में आसानी रहती है, वरना स्कॉलरशिप रोकने के बहुत तरीके होते हैं, आप भी जानते हो। तो सब डिटेल्स सेम कर लेना, उसके बाद करना, ठीक। तो मैं तो खैर आधार कार्ड ही लगा रहा हूँ, ठीक। और आधार कार्ड के हिसाब से डिटेल्स होंगी, वरना फ़ौरन लेगा नहीं, ये भी एक बात है। ये अब मेरी आधार कार्ड के हिसाब से डिटेल्स ये होंगी तो ही ये फॉर्म एक्सेप्ट करेगा, वरना ये नहीं लेगा, ठीक है। ये आपका हो गया है। अब मैं यहाँ पर डाल दूंगा कैप्चा इनका, ठीक। कैप्चा बहुत ध्यान डालिएगा, कैप्चा इनके बहुत बेकार होते हैं भाई, दस बार डालने पर तो ओके करता है ये।
मैं भैया हो जाओ मेरे भाई, ये हो गया, ठीक है। ये आपने ओके किया, ओके किया, ओके किया, फिर यहाँ से आपने इनको मार दिया। ये देखिए आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ये हो गया, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसमें ये पहुँच गया होगा, ठीक। फिर भी आप इसको पूरा कॉपी कर लो एक बार, और कॉपी करो खाली ये करो, इसका कॉपी जो करना है, ठीक। वन रजिस्टर्ड नंबर पे तो ये पहुँच ही जाता है पूरा, ठीक है। यहाँ पर गया, फिर यहाँ पर जाके आपको लॉगिन करना पड़ेगा, और पासवर्ड वगैरह जो होता है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ ही होती है, ठीक है। अगर बाई चांस पासवर्ड आपसे मिस हो जाता है या सामने वाले का मोबाइल वगैरह दिक्कत कर रहा है तो पासवर्ड जो होता है वो डेट ऑफ बर्थ ही होती है, ठीक है, जैसी लिखी होती है पूरी उसमें। ये डेट ऑफ बर्थ डाल दिया आपने पासवर्ड इनका, और फिर देखिए मुझे उम्मीद है ये फिर से कैप्चा दिक्कत करेगा इनका। चलिए ये वाला ट्राई करते हैं, आसान लग रहा है। ओ एक्स आई लग रहा है ये, हाँ चलो भैया आई लग रहा है शायद ये, देखते हैं। हाँ देखिए उम्मीद थी गलत ही होगा। एस एस क्यू बी एस छः, ठीक। चलिए ये ट्राई करते हैं। हाँ चलिए बहुत सही है, सही लग रहा है शायद मुझे। आगे बढ़े, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उसमें ओ टी पी आएगा। हाँ ये देखिए ओ टी पी आ गया। कहाँ गया मेरा इनबॉक्स, कहाँ गया साहब? ये आपका इनबॉक्स है। अब इसमें आपने चेक करा एस एम एस, ये एट, इतना ख़तरनाक पासवर्ड दे दिया नहीं रख करके, ठीक। ये आपको ओ टी पी आ गया, इसको आपने यहाँ पर कंफर्म किया, ठीक। कंफर्म करने के बाद आपका यहाँ पासवर्ड अब चेंज कर लिए, जो भी आपका नाम है वो at the rate one two three, ठीक। और जो पहला वर्ड होगा वो कैपिटल होगा, इतना तो आप लोग खैर अगर करते हो तो पता ही होगा, नहीं पता होगा तो खैर ये पता कर लो। नाम जैसे कि आकाश है तो आकाश का कैपिटल ए, फिर Akash at the rate one two three, ये होता है, ठीक। आकाश विकास कुछ भी नाम है तो ऐसे होता है पासवर्ड। ये पासवर्ड सब में काम आता है। ये आपका देखिए हो गया लॉगिन, ठीक। अब आप तो यहाँ गए एप्लीकेशन फॉर्म में। अब बता दूँ इसमें कि क्या क्या इस साल नया है। यहाँ तक तो आपने पूरा देख लिया, ठीक। ये फॉर्म पूरा आप कर लोगे, भर लोगे, ठीक। यहाँ पर आपने रिलीजन चूज़ करा, मुस्लिम करा, community, father name, mother name, annual income जो इनकम सर्टिफिकेट में लिखी हुई है वो कर लोगे। चलो मैं अलग याद भरी दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक।
ठीक, ये कर दो यहाँ पर पचास हज़ार एनुअल इनकम डाल दो, ठीक है। ये हुआ। डे स्कॉलर मतलब होता है पढ़ने वाला, हॉस्टल मतलब हॉस्टल वाला रहने वाला, ठीक है। तो आप डे स्कॉलर ही करना। अब यहाँ आया स्कूल, तो स्कूल यहाँ पर आप सर्च करोगे, ये है यूपी, और यहाँ पर आपने कर दिया लखनऊ डाला, ये करा आपने, ठीक है। अब यहाँ लिस्ट खुलेगी, तो लिस्ट खुलने पर आप यहाँ पर जो नाम होगा वो आपको देखना है, कोई भी स्कूल डाल दो, या मैं देखता हूँ जो यहाँ पर मेन स्कूल है, चलिए ये देखता हूँ कोई भी स्कूल, ये राजकुमार एकेडमी ये है, ठीक है। ये मैंने ले लिया और इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये ऐसे मैंने ले लिया, ठीक है। और ये इस क्लास का नहीं आ रहा है, कोई और ले लिया, नीरज अब भी नहीं आ रहा है इनका। हम्म, हम्म, हम्म। चाचा नेहरू, ये देखिए आ गया, ठीक। चाचा नेहरू में six seven eighth nine tenth, ठीक है। मतलब कि जो इससे पहले मैंने स्कूल देखे थे उस स्कूल्स में अभी टेंथ तक की प्री मैट्रिक की स्कॉलरशिप नहीं आई है। वजह उसकी बता दूं, लॉकडाउन चल रहा है, पैसा नहीं है, तो हो सकता है इस साल इन्होंने हाई स्कूल तक की स्कॉलरशिप कट कर दी हो, सिर्फ इंटर से करी हो, क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो क्या पता इनके स्कूल का नाम ही ना होता, या ये हो सकता है इस साल इस स्कूल ने अपना नाम nsp को दिया ही ना हो रजिस्ट्रेशन के लिए, हो सकता है, क्योंकि प्राइवेट स्कूल से ये सब, क्योंकि बच्चों की फ़ीस नहीं आई होगी, क्या पता इस चक्कर में उन्होंने अपना नाम ना दिया हो स्कूल की लिस्ट में, तो इन लोग का नाम नहीं दिया गया है। अब जैसे सरकारी स्कूल है चाचा, चाचा नेहरू, तो इनका देखिए आ गया लिस्ट में नाम, ठीक। तो जैसे हाई स्कूल का मैंने भरा था, हाई स्कूल कर दिए प्री मैट्रिक, ठीक। तो ये सब देखिए आ गया। प्रेजेंट स्कूल, ये प्रेजेंट क्लास स्टार्ट डेट, ये डेट यहाँ पर वो डालिएगा जिस साल आपने, जिस दिन आपने फ़ीस जमा करी है इस साल की सेशन की। जैसे मैंने इस साल जून में अपनी फ़ीस जमा कर दी थी, ठीक, तो उसी के आगे पीछे डेट डाल दी आप। फिर रेगुलर है, पार्ट टाइम ये है, आप यहाँ पर डाल दिए, 2019 में पास करा है, परसेंटेज आपके कुछ भी सिक्सटी अबव हो, ये हिस्सा छोड़ दिया आप, ठीक।
अब एक चीज़ बता दूं कि इस साल इस फॉर्म में क्या है। इसके नीचे एक और ऑप्शन आता था फ़ीस वाला, अगर आप लोग को याद हो भरते होंगे, यहाँ पर फ़ीस वाला कॉलम आता था एक कि आपकी फ़ीस कितनी जमा हुई है, एकेडमिक्स कितनी है, मिसलिनियस कितनी है। यहाँ पर मामला बहुत फंसता था हर साल, काफ़ी बच्चों का फॉर्म रिजेक्ट होता था, इसीलिए यहाँ पर ये ऑप्शन हटा दिया गया है। ये अब स्कूल डिसाइड करेगा कि बच्चे की फ़ीस कितनी गई है, क्या है, ठीक। और ये चीज़ हटाई गई है और ये बहुत अच्छी चीज़ कर दी गई है, इससे कन्फ्यूज़न बहुत होता था हर साल। तो यहाँ पर आपने अब आ करके ये फॉर्म भरा और डिसेबल कुछ नहीं है, ये नहीं है। स्टेटस क्या है, अनमैरिड होगा, बच्चा अनमैरिड ही होगा, फादर ये इसमें वो डाल दिए, अदर्स डाल दिए। अब इसको आपने कंटिन्यू कर दिया, ठीक। कंटिन्यू करने के बाद ये आपका, ये देखिए, ये premetric scholarship for minority आ गया। आपने टिक लगा दोगे, ये पूरा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वगैरह डाल करके सब हो जाएगा काम आपका, ठीक। और पचास हज़ार से कम है तो यहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है, ठीक। Scholarship amount less than fifty thousand, अगर पचास हज़ार, जैसे अब भाई स्कूल की फ़ीस मेरी दो हज़ार रुपये है तो मैंने इसकी ज़रूरत नहीं है। अब जो बच्चों की, जैसे जो लखनऊ के जो कॉलेज बड़े बड़े हैं, इंटीग्रल हैं या बीबीडी वगैरह हैं, यहाँ की फ़ीस ये होती है वो नब्बे हज़ार एक डेढ़ लाख रुपये होती है। उस हालत में सारे इनके फॉर्म्स वगैरह जो होते हैं वो यहाँ अपलोड होंगे, ठीक है। यहाँ पर साफ साफ देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये समझ गए आप। अब देखिए यहाँ मैं दिखा रहा हूँ कि premetric scholarship of minority, minority लिखा है तो यहाँ पर देखिए हो गया है। अब यहाँ मैं अगर बैक करता हूँ और बैक करने के बाद यहाँ पर जैसे मुस्लिम है, अब मैं यहाँ पर जा कर के इसको हिंदू कर दिया, ठीक है। डिटेल्स पूरी वही है, ये शायद हट गया होगा नीचे वाले जा करके, हाँ हट गया, ठीक, हिंदू कर दिया मैंने। फिर आपने इसको आगे बढ़ाया <clears throat> तो जहाँ तक ये देखिए नो स्कीम अवेलेबल <clears throat> मतलब कि ये जो है ये माइनॉरिटी के लिए है। नेशनल स्कॉलरशिप जो होती है वो माइनॉरिटी के लिए होती है, एक ये भी बतानी थी आप लोग को, ठीक है। तो आप लोग समझ गए पूरा जो जो मैंने बताया कि इस साल स्कॉलरशिप में फ़ीस वाला कॉलम नहीं रहेगा और इस साल के ये ना ही हो बेहतर है, और ये स्कॉलरशिप माइनॉरिटीज़ के लिए है। और तीसरी चीज़, फर्स्ट क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक की बच्चों का अगर अकाउंट नहीं है तो माँ बाप का अकाउंट लग जाएगा, ठीक। और एक चीज़ मैं और बता दूं इसमें, अगर आप लोग चाहते हैं कि लॉकडाउन में काम करना चाहते हैं और दुकान में कोई नहीं आ रहा, सेंटर पे कोई नहीं आ रहा, तो मेरे पास एक फॉर्म बना रखा है, गूगल फॉर्म। तो वो फॉर्म अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे अपना ईमेल आईडी दे देना, मैं उस ईमेल आईडी पे आपको वो फॉर्म का सैंपल दे दूंगा, तो आप उसको बना करके ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो।
देखिए, कमाने वाले होते हैं कि करने वाला तरीका होता है। अगर आप लोग करना चाहते हो, कमाना चाहते हो तो तरीका ये है, सब बच्चों के पास एंड्रॉयड है, सब बच्चों के पास सिस्टम लैपटॉप है, वो फॉर्म भेज दोगे, बच्चे भर के आपको भेज देंगे। गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे हर कोई चलाता है, तो आप पर पैसा पहुंच जाएगा, घर बैठे दुकान बैठे सारा काम हो जाएगा आपका, अगर चाहते हो तो। वरना जैसे आप अगर आप सेंटर पर लोग आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। खैर, ये आपका नेशनल पूरा हो गया। अब एक चीज़ बता दूं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, वो भी है। खैर, हर साल जैसे कि ओटीपी वगैरह आता था मोबाइल में, गलत हो गया और एडमिशन बैंक अकाउंट डिटेल्स गलत हो गई, कुछ भी गलत हो गया, तो ये होता था कि बस खलास अब नहीं हो सकता। साफ साफ लिखा हुआ था फॉर्म में कि if you will submit duplicates application then your form will be rejected, ये लिख कर आता था। लेकिन इस साल ऐसा नहीं है। एक ऑप्शन देखिए इन्होंने दे दिया ये विड्रॉल एप्लीकेशन। विड्रॉ एप्लीकेशन अगर आपने फॉर्म भर दिया है, उसके बाद आपको लगता है कि कोई गलती हो गई आपसे, यहाँ पर टिक लगा करके यहाँ पर आप डाल दोगे I want to reject my application due to this, due to name correction, due to date of birth incorrect, due to bank account details mismatch, whatever. ठीक, तो ये करने के बाद विड्रॉ कर दोगे, इंस्टेंट आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, फिर आप एक नया फॉर्म भर दोगे। ये ये जो चीज़ है इसको एक ही बार करना, ठीक है। इसमें लिख देना कि I want to withdraw this application because of my bank account details changed, that's why I want to, कुछ भी व्हाटएवर आप हिंदी में लिख दो कि मेरा अकाउंट डिटेल्स गलत हो गई हैं या कुछ भी, ठीक है, आप कर देना। तो आई होप समझ गए होगे आप लोग, पूरा ये तरीका समझ गए होगे। क्लास फर्स्ट से लेकर टेंथ तक की स्कॉलरशिप शायद नहीं आ रही ज़्यादातर, मैंने जो आज चेक करा स्कूलों में काफ़ी नहीं आया, क्योंकि सबको अपडेट रहता ही है। मैं अपने सर बिजनेस मेरा सारा ऑनलाइन रहता ही है, कोई भी अपडेट्स आते तो फ़ौरन ऑफलाइन मैं कर देता हूँ। बच्चे सब टच में रहते हैं, सब ग्रुप बने हुए हैं, तो ज़्यादातर बच्चों को मैंने देखा था फर्स्ट से लेकर टेंथ तक की काफ़ी बच्चों की स्कॉलरशिप नहीं आई है प्राइवेट स्कूलों की, सरकारी स्कूल तो दिखा रहा है। तो समझ में आया वीडियो तो लाइक कर देना इसको, और कोई परेशानी हो दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। और जैसे ही ये तो मैंने नेशनल का बता दिया है, जैसे ही इसका यूपी का आएगा तो वो भी बता दूंगा। उसके अलावा एक और आता है फॉर्म, वो भी वक्त आने पर बता दूंगा वो क्या होता है। नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की लड़कियों का फॉर्म होता है। तो टच में रहना, जुड़े रहना, सब्सक्राइब कर देना पेज को, घंटी वाला जो आइकन कोने में होता है वो भी दबा देना, हो सकता हो काम आ जाए आपके, ठीक है। तो thanks a lot for watching this video and have a good day. Thank you.